जय हिंद pensioner बंधु, मुझे उम्मीद है आपका पेंशन सुचारू रूप से आ रहा है। और जो डिफेंस pensioner आज परेशान है sparsh के कारण, इन्हीं की समस्याओं को दूर करने के लिए मैंने सोचा कि स्क्रीन पर ही दिखाएं, थोड़ा आपकी डिजिटल लिटरेसी भी बढ़ाएं। तो आज हम आपको ऑनलाइन ही बता रहे हैं कि कैसे कैसे क्या-क्या होता है। इसकी सारी प्रक्रियाओं को मैं बताऊंगा एक एक स्क्रीन करके। आप अपने कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर, टैब पर या मोबाइल पर भी किसी भी ब्राउजर पर करके यह देख सकते हैं। तो इसकी शुरुआत होती है sparsh में लॉगिन करने से। तो लॉगिन कैसे होगा? जब तक कि आपके पास यूजर आईडी या password नहीं आया तो कैसे होगा? यहीं से समस्या शुरू होती है। और कई बंधु हैं जिन्हें यह भी मालूम नहीं है कि उनका पेंशन माइग्रेट हुआ कि नहीं। तो अगर आपका माइग्रेट हुआ है तो सबसे पहला जो एसएमएस आपके रजिस्टर्ड बैंक के रजिस्टर्ड मोबाइल पर आएगा, dear customer, as per pcda directive your pension has been transferred from so and so bank to sparsh. आप यहां देख पा रहे होंगे ये पहला एसएमएस है। अगर ये पहला एसएमएस आया तो समझिए आपका माइग्रेट हो गया और माइग्रेशन के भर्ज में है। यह जो पेंशन का आता है एसएमएस, यहां देख लीजिए बीपीएसबीआई पेन, यानी कि जो पेंशन क्रेडिट हुआ करते थे पहले एसबीआई का, जिस आईडी से उसी आईडी से आया है। तो यह माना जा सकता है कि ये एक ऑथेंटिकेटेड एसएमएस है। दूसरा एसएमएस आता है क्रेडिट हुआ है, जिस दिन भी क्रेडिट हुआ, डियर सो एंड सो, आपका PPO नंबर, ये न्यू पैटर्न आया है, एमआईजी करके आएगा आपका PPO number, legacy PPO number, e PPO नहीं रहेगा जो मैनुअल PPO नंबर होते थे। एमआईजी का मतलब होता है माइग्रेशन, माइग्रेटेड, और इसके बाद आपका लीगेसी वाले PPO रहेंगे। Your bank account number so and so is being credited with an amount of so and so towards monthly pension. Pension will be credited in account on so and so date, regards team Sparsh. तो यह दूसरा एसएमएस आता है। अगर आपका मोबाइल रजिस्टर्ड है और sparsh में भी जा चुका, यानी कि बैंक से डाटा वहां भी जा चुका है, तो यह दूसरा एसएमएस इस प्रकार आता है। और उससे करीब महीना के अंदर, आठ दिन के अंदर, अभी थोड़ा सा समय लग रहा क्योंकि बल्क में अभी माइग्रेशन हो रहा, थोड़ा सा समय लग रहा, महीना दो महीना भी लग जाते। तीसरा एसएमएस इस प्रकार आएंगे जिसमें कि आपके यूजर आईडी होंगे और उसके साथ ही आपके यूजर नेम होंगे और password होंगे, यानी कि पेंशन आईडी और यूजर नेम दोनों सेम ही होते हैं, सिर्फ उसमें जीरो वन आप यहाँ देख पा रहे होंगे, जीरो वन सफिक्स हो जाते हैं अगर रेगुलर pensioner है, और अगर फैमिली pensioner है तो जीरो थ्री सफिक्स हो जाएगा। यानी कि पेंशन आईडी जो है sparsh पेंशन आईडी, वह ही आपका sparsh PPO number कहलाता है, जो कि 12 डिजिट होता है, जिसका कि फिलॉसफी मैंने बता ही दिया हूं पहले ही, आप पिछले वीडियो देख लीजिए। इसी में जीरो वन या जीरो थ्री लगा देते हैं तब यह यूजर नेम बन जाता है, जो कि आपका परमानेंट रहेगा। और तीसरा होता है password. यहाँ जो आप password देख पा रहे हैं, इस password को सिर्फ एक बार यूज करना होता है, उसके बाद स्ट्रॉन्ग password डालना होता है। इसके साथ ही इस एसएमएस में आप देख रहे होंगे उनके टोल फ्री नंबर भी दिए हुए हैं one eight double zero one eight zero five three two five, जिसके की टाइमिंग भी दिए हुए हैं, फाइव डेज वीक काम करते हैं, nine thirty to six o'clock तक होता है। तो ये तो तीसरा एसएमएस आ गया। तो अगर तीसरा एसएमएस भी आ गया तो समझिए आपका बिल्कुल ही लॉगिन हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आपको क्या करना है, यहाँ यूजर नेम में डालना है वो यूजर नेम, और ये डाल देना है password जो पहला आया है वन टाइम वाला, ये डाल के और फिर चेंज करने बोलेगा, चेंज कर दीजिए। अब अगर आपका नहीं आया है, अब समस्या यही हो रहा कि माइग्रेट भी हो चुका और आया भी नहीं, तो हमें क्या करना है, तो इसके लिए मैं आपको सीधा वेबसाइट ही लेके चलता हूं। यहां देखिए, यहां आप देख पा रहे होंगे pcda का जो ऑफिशियल वेबसाइट है pcdapension.nic.in। यहां हम ऑफिशियल वेबसाइट जो गूगल से भी जा सकते हैं, और यहां देखिए लॉक का साइन यहां आना चाहिए। अगर लॉक साइन आ रहा है तो यह ऑथेंटिकेटेड है। यहां भी देखिए टोल फ्री नंबर, लोगो, ये सबसे आप पहचान सकते हैं। अब यह इसका होम पेज है। आप यह सुनिश्चित कर लें कि आप लैंड कर रहे हैं होम पेज में। यहां देखिए इस तरह से इसका होम पेज का लुक होता। यहां आप देख लीजिए right corner, top right corner में माइग्रेशन इनटू sparsh. अब यहां कब आना है, हर हाल में आपको आना ही है, डिफेंस pensioner है तो pcda से नाता आपका क्लोजली रहना ही है आजीवन। अब यहाँ pcda में आना है। यह आप देख लीजिए कि यह sparsh का वेबसाइट नहीं है, sparsh का वेबसाइट अलग है, pcda का अलग है। तो आपको pcda के वेबसाइट में माइग्रेशन इनटू sparsh चेक करना है। यहाँ देखिए राइट साइड में चेक स्टेटस, जैसे चेक स्टेटस करेंगे एक विंडो और खुल जाएगा। यहाँ sparsh PPO number, अगर आपके पास sparsh PPO number है तब तो यहाँ इंटर ऑप्शन वैल्यू में आप डाल देंगे, लेकिन अगर sparsh PPO अगर होता ही तो यहाँ फिर आने की जरूरत ही क्यों होती, आप तो सीधे ही sparsh के वेबसाइट से ही कर लेते। तो ऐसा माना जा रहा कि आपके पास नहीं है, तो आपके पास ये तीनों में से कुछ ना कुछ तो जरूर होगा। ई PPO अगर आया है या आपका IC number, regimental number, GPF number है, यहाँ यह देखना है कि जो मेन है, एयरमैन है या आर्मी पीबीओआर है, तो उनके जो चेक सफिक्स होते हैं उसमें डैश नहीं देना है, आपको सर्विस नंबर विदाउट डैश के ही चेक सफिक्स दे देना है। और जो जेसीओ हैं उनको जेसी के बाद डैश वगैरह कुछ नहीं देना, जेसी देना है और न्यूमेरिकल नंबर देना। इसी तरह से आईसी नंबर में भी कोई भी नंबर, कोई चेक सफिक्स वगैरह के पहले डैश नहीं लगना। और अकाउंट नंबर तो सिंपल, जिस बैंक से आप ड्रा कर रहे हैं। तो इस तरह से आप ये ऑप्शन वैल्यू में यहाँ डाल दीजिए, यहाँ कैप्चा दे दीजिए और सबमिट कर दीजिए। इतना काम करने से आपको क्या-क्या हो जाएंगे, तो आपके हो सकते हैं कि माइग्रेट हो गए हो। यहां देखिए, यहां आपको देना है, सेलेक्ट कर लिए, सेलेक्ट करके मैंने डाला। तो पहला ऑप्शन है कि आपने जब सारा फील्ड, सिर्फ एक चीज आपको देना है, या तो ई PPO देना है, रेजिमेंट नंबर देना है या अकाउंट नंबर देना है, जैसे देना है। तो पहला ऑप्शन हो सकता है कि बिल बी अवेलेबल सुन, जो कि आजकल आ रहा है। इसका मतलब है कि आपका माइग्रेट तो हो चुका है लेकिन अभी जनरेट नहीं किया गया है आईडी, अभी आपका पाइपलाइनिंग है, क्योंकि इतने बल्क में हो रहे हैं, थोड़ा सा स्लो चल रहा है pcda sparsh का काम। तो यह ऑप्शन है कि बिल बी अवेलेबल सुन, आप यहां देख पा रहे होंगे बिल बी अवेलेबल सुन आने की संभावनाएं हैं। इस वीडियो को आप गौर से देखिए ताकि आपके सारे दुविधा दूर हो जाएंगे। दूसरा ऑप्शन है कि आपके ऑलरेडी sparsh PPO भी जनरेट हो चुके हैं, तो यहां से आप sparsh PPO नंबर नोट कर लीजिए और यही sparsh PPO नंबर आपके आगे की कार्य में मदद करेगी। इसी sparsh PPO में आप अगर रेगुलर pensioner हैं तो यह जीरो वन सफिक्स करके आपके यूजर नेम बनेंगे और यहां फॉरगेट password कर दीजिए। जब फॉरगेट password करेंगे तो आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे और यहां आप डाल दीजिए। इस तरह से आप सक्सेसफुली लॉगिन कर लिए। तो आज बस इतना ही, अगले दिन फिर हम और बताएंगे। अगर हमारे चैनल को आपने Living Happily को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारे चैनल को भी आपके जैसा ही प्रगति उन्नति करने का अवसर मिलेगा, जिससे हम और स्किल्ड टीम को, बेहतर टीम, बड़े टीम को लगा सकते हैं रिसर्च में, एडिटिंग में, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाने में। तो अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन भी पुश कर लीजिए तो आपको, ताकि आपको पेंशन से संबंधित, वेलनेस से संबंधित कई तरह की वीडियो आपको मुफ्त में मिलते रहेंगे। लाइक कीजिए, अपने सगे संबंधियों के साथ साझा कीजिए। हम इसी तरह से बने रहेंगे। आपके कमेंट को मैं यथासंभव यथाशीघ्र प्रयास करूंगा जवाब देने का। आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। और अंत में आप हमारे साथ जीवन का बहुमूल्य समय देते हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलता हूं।